जैसे रावे मित्रों हरहर महादेव, जैमाता दि के मीन राश के जातकों की बात करेंगे तो आप सरी लोग वीडियो में अंतिम तक अवसे बने रहें तो कल जो है च्छे जून बटन दबाना बिल्कुल भी न भूलें ताकि आने वारी जो वीडियो हैं वह समय समय अंसार आप तक पहुंच सकें और आप हमारी वीडियो से लावान वित बात करते हैं मेंसराश के जातकों के लिए कैसा रहीगा च्छे जून 2020 का दिन आपके लिए मिला जुला रहने वाला है व्यवस्ता कर रहे लोग जो है किसी पर आंख मुंद करके आपको भरोसा नहीं करना है और नहीं आपको भावकता के से कोई निर्ने लेना है आज जो है आपको पस्तावा हो सकता है और आपको आपको जो है किसी बिपरीत प तभी जो है वाकार्य पूरे हो सकते हैं और धार्मिक कारे के पड़ते आपके रुची बढ़ते भी दिख रही है संतान को जो है संसकारों वाप्रंप्राओं का जो है आजा पाठ पड़ा सकते हैं यहरे आपको कोई आवस्यक सूचना सुनने को मिले तो उसे अपने तक ही तो दिन जो है ऑपने परो इप कर सकते हैं और परिवार में आपके मन की जो है वह पूरी होने से माहौल आज जो है खुसुरमा बना रहेगा छोटे बच्चे जो हैं वह मस्तिक करते हुए नजर आएंगे और राजनिती छेत्रों में कारियरत जो लोग भार दिख रहा है लगन वाला है अझ के लिए काम करने वाला है सेवा आदि से जुड़े वय Cas you के लिए जो है आज होने है आपकरेंगे आप आज के दिन में अच्छा मुनाफ़ा मिलने से खुसी होते हुए और आज जो है आपको बिपक्चिम्हां से अतों रहने कि आजसकता होगी नहीं तो वहां आपको कुछ स्वास्टे की और भी आपको भिषर ध्यान रखना होगा आपको कोई सवास्थ थ्यान रखना और करते हैं का कर्म कार्य कर्म करने की योजना भी किए आज आप बना सकते हैं तो अच्छा दिन रहेंग distraction का आज आपको थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा अब बात करते हैं करकरास के जातकों के लिए कैसा रहेगा च्छा जून 2023 का दिन तो जितने भी करकरास के जातक हैं आज का दिन आपके लिए साबधानी और सतरकता बरतने वाला दिन रहेगा घूमने फिरने के दौरान भी आपको साबधानी बरतनी पड़ेगे और घूमने फिरने के दौरान आपको कोई महत्व पुर्ण जानकारी भी आज प्राप्त होते हुए दिख रही है आप जो है मित्रों के साथ किसी मनोरंजन के कार्यकरम में भी आज समलित हो सकते हैं और बिद्यार्थियों की प्रिक्षाओं की तैयारी के लिए जिदने भी बिद्यार्थि हैं तो बिद्यार्थियों की प्रिक्षा की तैयारी के लिए आपको जो है बिद्यार्थि जो है उन्हें अतरिक मेहनत करनी होगी तभी आपको सपलता मिलते भी दिख रही है आप कार्यकरम में किसी से कोई भ जो है पर मोसर्व भी मिल सकता है तो कराकरास के जातकों को जो है बाद-विवात की इस्तती से आप बचना होगा अब बात करते हैं सिंगरास के जातकों के लिए छह जुन 2013 का दिन कैसा रहेगा तो जितने भी जातक हैं आज का दिन आपके लिए आयमें ब्रदी लेकर के आने वाला दिन हैं आपको जो है सुख सिब्दाओं में भी ब्रदी होने से आज खुसी प्राप्त होते वे दिख रही है और आप अपनी करीवियों की भी आज बात सुनेंगे आप किसी काम को भागे के भरों से बिल्कु तो आपके बृबार का कोई सधस्य जो है उनकी दिवा समंद्य प्रस्ताओं भी आ सकता है जो लोग घर से दूर नौकरी कर रहे हैं वे अपने परिवार के सधस्यों से मिलने भी आज आ सकते हैं और आज जो है है आपको किसे से धन ओदार नहीं लेना है इस से आज आज आपको बचना है इस बात का आज आपको ध्यान को द्यान अब बात करते हैं के जादर 6 zach 20.3 का दिन तो जितने भी कन्य राज के जातक है आज का दिन जो है आपके लिए लिए प्राक्रम में ब्रद लेकर के आने वाला दिन है आपको बुद्धी वा विबेक से कोई निर्णे लेना होगा और सामाजिक गद्विदियों में भी आप पूरी रुची दिखाएंगे आलस्य का आपको करना होगा त्याग और आलस्य का त्याग करके आगे बढ़ना होगा आईवा बहनों से आप अपने मन की इच्छा को जाहिर कर सकते हैं और सामाजिक गद्विदियों में आज आप पूरी रुची रखेंगे कारे छेत्र में आपके कुछ विरूदी आपके उपर हावी होने की पूरी कोसिस आज के दिन करेंगे तो इस बात का आपको ध्यान र रहने वाला है और रिस्तों में चल रही जो अनवन है वह भी आज दूर होते हुए दिख रही है आप परिवार में अपनी जिम्मेदारियों को बखुबी निभाते हुए दिख रहे हैं और खुसियों को दूसरों के साथ साजा भी आज आप करेंगे अपने घर के कामों का पूरा आप रखेंगे ध्यान और आज जो है धनधाने में भी बिड़्व होने से आपको खुसी मिलती हुई दिख रही है किसी धार्मिक आयोजन में आपको समलित होने का मौका मिल सकता है अवसर मिल सकता है आपको नौकरी से सम्मंदित कोई अच्छा प्रस्ता भी आज मि प्रिशिक्रासिक जातकों के लिए कैसा रहेगा जोन दो हजारतेश का दिन तो जितने भी बिडिशिक आज का दिन जो है आपके लिए किसी मन की इच्छा के पूर्थे के लिए रहने वारा दिन है आपकी कोई मन के इच्छा आज पूर्ण हो सकते है आज जो है आप सब को साथ ले करके चलने की पूरी कोशिस करेंगे और परिवार में आपकी आर्थिक इस्तिती जो है मजबूत होते भी दिख रही है और जब आर्थिक इस्तिती मजबूत होगी तो मजबूत होने के कारण म जीवनसात्य के साथ चल रही की वह आस बाद्चित के द्वारा जो है समाप्त होते चालिया आज आपको मान मिलता हुआ दिख रहा है और आपका कोई मित्र जूह से मुलाकाद करने भी करता है अब बात करते हैं धनराज के जातकों के लिए краuso घंर्ड नोगों का भरोशा जीतने में आज आप काम्याब रहेंगे आप बहुत में जो है किसी सदस्य को आपकी कोई बात जो है बुरी भी लग सकती है आप अपनी अच्छी सोच का लाव हुई आज उठा पाएंगे और अपनों के लिए कुछ बहतर करने क्या भी आज आपका परियास रहेगा आज अपनों के लिए कुछ अच्छा आप करेंगे करने का करेंगे माता जी से किसी बात को लेकर आज आपकी कहा सुने भी हो सकती है तो इस बात का आपको ध्यान रखना है और माता से माता जी से कोई कहा सुने आपको नहीं करनी है अब बात करते हैं मकरास के जातकों के लिए कैसा रहेगा च्छे जून 2003 का दिन तो जितने भी मकरास के जातक हैं आज का दिन आपके लिए पारिवारिक रिष्टे में एक नई उर्जा को लेकर आने वाला दिन है आपको जो है आएक के एक से अधिक स्रोत मिलते हुए दिख रहे हैं आप कोई भी महतवपुन निर्णा बहुत ही सोच समझ करके आपको लेना करियर को लेकर आप सक्रियतार रखेंगे करियर को लेकर के आप जो है सक्रिय रहेंगे आपका मनोवल जो है आज बड़ा हुआ रहेगा और आर्थिक लेंदेर के मामले में आपकी रुची भी पूरी होते वे दिख रही है विद्दार्थियों को बौधिक वा मानसिक बोज से चुटकारा मिलदा हुआ दिख रहा है आप जो है यदि किसी संपत्ति को बेचने का लंबे समय से परियास कर रहे थे तो आज आपके वह परियास रंग लाते वे दिख रहे हैं घूमने के दौरान आपको कोई जरूरी जानकारी भी प्राप्त हो सकती है जब आप घूमने जा तो जितने भी कुमराज के जातक हैं आज का दिन आपके लिए महतोपूर्ण रहने वाला है आपको सासन वा सत्ता का पूरा लाब मिलता हुआ दिख रहा है परतिसपरदा के छेतर में आप आगे जरूर बढ़ेंगे और धर्म कर्म के कारियों से जुड़ करके आपको अच् प्यारी के साथ आगे बढ़ेंगे आपके घर जो है आज किसी सदस्य का रिटार्मेंट होने के कारण कोई छोटी मोटी पार्टी का आउजन भी आज हो सकता है अब बात करते हैं मीन राज के जातकों के की मीन राज के जातकों के लिए कैसा रहेगा छैजुन दो हजार प्रेवी मीन राज के जातक हैं आज का दिन जो है आपके लिए भागी के द्रिष्ट कोंड से उत्तम रहने वाला है और आध्यात्म के पड़ते आपकी रूची बढ़ने का विक बढ़ने में से है आज आपको खुसी में देगी आज अध्यात्म की तरफ आपकी ज्यादा रूचि रहेंगे और अध्यात्म के मामलों में आप जो है बहुत ही सापधानी से आगे बढ़ेंगे आपको कारे चेत्रे Başर में उम्मीद ही 不 paints नमिलने से आपको खुसी नहीं होगा है आपको बहुत अमीद ती और जितनी उम्मीद थी उतना फल मिलने से के कारण थूढ़ा सा खुसी में कमी आ सकती है कनाव कौसण में सुधार जरूर आएगा आपका कोई बड़ा लक्षा पूरा होगा पूरा फोकस आप उसपे बनाई रखेंगे और जो है पूर्ण होगा जब आप पूरा फोकस बनाएगे तो निश्चित पूर्ण होगा तो पूरोः च्थेतर में कार्च चेत्र में होगा उन साथ विस्वास स्वेश्वाइं होगा कि आप अपनेSpohy बिस्वास बना रखें आप अपने घर जो किसी नए वाहन को रहां को आज आ सकते हैं तो मेंा के जाथ्कों के सब में च्खेतर्त 2 2013 का राशफल आज के वीडियो के मादम से हमने आपको बताया है तो आज का वीडियो आपको हमारा कैसा लगा कमेंट के मादम से जरूर अबगत कराएं वीडियो अच्छा लगा तो इस्ट मित्रों के साथ सेर जरूर करें जो पहली बार हम से जुड़ रहे हैं किरपे हमारे च